मुद्दे पे शुरुआत करते हैं। मुद्दा यह है कि Congress का कायाकल्प सुनते आ रहे हैं, होगा कैसे ये मुझे बताइए। लेकिन होगा कैसे उससे पहले एक सवाल ये है कि ये दशा हुई क्यों, ये भी बताइए।
प्रतीक भाई, आ, काश आप ये भी पूछते कि महंगाई का कायाकल्प कैसे होगा,
मैं मैं पूछूंगा आप आंदोलन करने जा रहे हैं,
किसान की समस्याओं का कैसे होगा, बेरोजगार नौजवानों 10% आज ही आप दिखा रहे थे कि 10% बेरोजगारी हो गई, वो कैसे होगा।
ये भी पूछूंगा।
कहीं ना कहीं इस देश के चिंतन में Congress का भाव और सोच दोनों जुड़ी हैं। जब इस देश के एक सौ उनतालीस करोड़ नागरिकों को टीस और चोट पहुंचती है तो वो हमें भी पहुंचती है, और इसलिए इस देश का कायाकल्प और Congress का कायाकल्प दोनों बराबर हैं, दोनों में कोई अंतर नहीं। और इसकी लड़ाई इस देश के हर नागरिक को लड़नी पड़ेगी, वो हमसे सहमत हो या असहमत हो, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता।
तो महंगाई के खिलाफ आप सुना कि अब आप आंदोलन करने जा रहे हैं, और कब कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, कुछ महंगाई को लेकर, क्योंकि लोग कह देते हैं कि भाई महंगाई पे आप कैसे बोलेंगे, आपकी जब सरकार थी तो आप ही कहते थे पांच रुपए में तो थाली मिल जाती है भरपेट, तो आप महंगाई पे क्या बोलेंगे?
अच्छा सवाल पूछा। पहले तो सरकार अब से पहले डर ही गई, उन्हें लगा कि आज प्रतीक जी सवाल पूछने वाले हैं, उन्होंने Congress की महंगाई हटाओ रैली की इजाजत ही वापस ले ली। पर आज मैं आपके चैनल पर कहना चाहता हूं कि Congress वो रैली करेगी, हम उसको अगर Delhi में अब मोदी जी नहीं करने देंगे तो Jaipur में करेंगे और 12 तारीख को ही करेंगे। अब आप याद करिए, जब 108 डॉलर कच्चा तेल था तो हम तो ये जो किसान जिसकी फोटो आप दिखा रहे हैं, तो इस किसान को छप्पन रुपया लीटर डीजल मिलता था।
जी, अब तो ये खुश है, अब तो ये जो तस्वीर में है वो तो खुश दिख रहा है।
हाँ, तस्वीर में खुश है,
अच्छा <laughs> अच्छा, हाँ
पर पर काश Delhi की सीमा पर भी हुक्मरान देख लेते जाकर तो दर्द, पीड़ा और तकलीफ तीनों नजर आ जाती।
हाँ,
70 रुपया लीटर पेट्रोल था। आज, आज कच्चा तेल क्या है? अस्सी बयासी से अब कम होकर कहते हैं कि अड़सठ सत्तर तक आ गया है।
तो यही तो कह रहे हैं कि जब आपको मुद्दा उठाना चाहिए, जब एकदम निकल आना चाहिए, तब तो आप ट्विटर पे रहते हो, तब तो आप ट्विटर ट्विटर खेल रहे होते हो। जब आपको सड़क पे होना चाहिए तब आप ट्विटर पे होते हो, और जब आपको वास्तव में मुद्दे को लेकर संघर्ष करना, वो आप चूक जाते हो। यही चूक हो जाती है Congress से।
देखिए, आप कह रहे हैं कि अब मोदी जी ने क्या किया, आप कह रहे हैं हम सड़कों पर नहीं, यहां तो पूरा देश सड़क पर पहुंचा दिया। वो किसान हो, वो एमएसपी को लेकर सड़क पर है, कर्ज माफी को लेकर सड़क पर है, बेरोजगार हो वो बेरोजगारी को लेकर सड़क पर है, नौकरी को लेकर सड़क पर है, गृहिणी हो वो गैस के सिलेंडर को लेकर सड़क पर है। 400 रुपए से अगर 1000 रुपया गैस सिलेंडर हो जाएगा और 2000 रुपया शादी के समय कमर्शियल सिलेंडर का महंगाई का तड़का लगाएंगे तो पूरा देश सड़क पर है और देश के साथ साथ हम भी हैं। पर एक बात साबित हो गई, इस किसान ने यह साबित कर दिखाया कि तानाशाह जो है वो झुकता है, झुकाने वाला चाहिए।
तो आप कह रहे हैं कि ये सरकार तानाशाह की है।
मैं नहीं कह रहा, ये तो पत्रकार कह रहे हैं जो कल विरोध प्रदर्शन करने वाले हैं, क्योंकि आप सबको संसद की प्रेस गैलरी में नहीं जाने दिया जा रहा।
हम्म हाँ, वो मुझे पता है, वो देखा मैंने, आपका ट्वीट देख रहा था मैं, जिसमें आपने कहा कि जो भाजपा की नई भाषा बोलेंगे और लॉटरी वाला वो कुछ बोल दिया।
नहीं नहीं, मैंने कहा कि जो पढ़े पढ़ाएगा भाजपा का पाठ उसी को मिलेगा संसद का पास। अब तो देश के लोग भी कहने लगे हैं कोई लौटा दे मेरे।